हेलो डियर फ्रेंड, एक चेन से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं जिसमें एनर्जी कंजर्वेशन लगेगा और ये आपका कंसेप्ट क्लियर करेगा एनर्जी कंजर्वेशन पे बेस्ड। देखो क्वेश्चन क्या कर रहा है, A chain of mass m and length L is held at rest on a smooth horizontal surface. Smooth horizontal surface है, फ्रिक्शन कहीं पे भी नहीं है। Such that a part L of the chain is hanging vertically from the table. यहाँ पे L हिस्सा यहाँ पे लटक रहा है। If the chain is let go, अगर आप इस चेन को छोड़ देते हैं, what is its speed as its end just leaves the horizontal surface? देखो जब ये ऐसे नीचे की तरफ आ रही होगी तो आपसे पूछा गया है कि जब ये जस्ट हॉरिजॉन्टल सरफेस को लीव कर देगी तब इसकी स्पीड क्या होगी। देखो यार इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए। ये कोई पार्टिकल तो लटक नहीं रहा है, पूरा एक मास लटक रहा है। देखो यहाँ पे पूरा मास लटक रहा है, तो इस मास में इसकी पोजीशन के कारण एक पोटेंशियल एनर्जी है। जब ये पूरी की पूरी चेन ऐसे वर्टिकली नीचे की तरफ आ जाएगी तो जो सेंटर ऑफ मास होगा सिस्टम का वो नीचे आ जाएगा, और सेंटर ऑफ मास अगर नीचे आएगा तो ऑब्वियसली जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कम होगी, और जो लॉस ऑफ पोटेंशियल एनर्जी होगा वो गेन इन काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो बस यही कंसेप्ट लेके मैं आगे बढ़ता हूँ। तो मैं क्या लेके चल रहा हूँ कि loss of potential energy is equals to gain in kinetic energy. देखो यार सबसे पहले मुझे यहाँ पर इनिशियल पोजीशन में पोटेंशियल एनर्जी लिखनी होगी जो होगी एम जी इंटू एच। तो मैं एक काम करता हूँ, ये वाली जो लाइन है ना इसको रेफरेंस लाइन ले लेता हूँ। इसको मैंने रेफरेंस लाइन ले लिया, जो भी ऊंचाइयाँ वो मैं यहाँ से मेज़र करूँगा। मैंने देखा कि यहाँ से जो सेंटर ऑफ मास है अभी ये पूरी लेंथ एल है जो यहाँ पर है, एल बाई टू लेंथ नीचे लटक रही है। एंड इस हिस्से का जो मास है वो मैं देखना चाहता हूँ कि कितना आएगा। इसका मैं मास निकाल लेता हूँ, जो हैंगिंग पार्ट है केवल उसका मास। तो ये हैंगिंग पार्ट का मास कैसे निकालूंगा, पूरी, अ, रोड का लेंथ कितना है एल, तो मैं इसे लिख सकता हूँ कि mass of length capital L है ना, पूरी जो कैपिटल एल लेंथ है उसका मास कितना है एम। तो ऐसा लिखा जा सकता है कि mass of unit length, unit length का मास कितना है एम बाई एल, तो mass of length small L, okay, L let other से हैंग कर रही है ना, M by L into L, इतना मास है जो नीचे लटक रहा है इसके, ये वाला मास, ओके। तो उस मास की पोटेंशियल एनर्जी लिखने जा रहा हूँ मैं एम जी एच, और क्योंकि रेफरेंस लाइन से नीचे है ये पॉइंट तो ये माइनस एम जी एच आएगा। तो लॉस ऑफ पोटेंशियल एनर्जी में मैं लिखूंगा आपका initial potential energy minus final potential energy, क्योंकि लॉस जो होता है ना उसमें इनिशियल माइनस फाइनल करते हैं, और एक होता है चेंज, चेंज हमेशा फाइनल माइनस इनिशियल होता है, तो ये initial minus final is equals to gain in kinetic energy, chain का मास एम एंड वेलोसिटी का स्क्वायर, ये वो वी है जो मेरे को कैलकुलेट करना है। इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी लिख रहा हूँ मैं, क्या होगा, ये होगा आपका एम जी एच है ना, तो minus small m, मैंने इसका जो मास है उसको एक बार स्मॉल एम मान लिया, इंटू जी इंटू इसका सेंटर ऑफ मास कितना नीचे है, एल बाई टू, ये एल बाई टू नीचे है, एंड स्मॉल एम की वैल्यू मैंने निकाल ली, यूनिट लेंथ का mass m by L into small L minus U final. U final होगा यार जब ये पूरा का पूरा हिस्सा नीचे आ जाएगा, तो इसका एम जी एच लिखूंगा, तो इसका मास तो है एम जी और एच का मतलब हो गया इसका सेंटर ऑफ मास कितना नीचे है, तो पूरी लेंथ अगर एल बाई एल है तो सेंटर ऑफ मास कितना नीचे हो गया इसका एल बाई टू, तो ये लीजिए मैंने इसको एल बाई टू लिख दिया, is equals to half m v square. This is initial and this is final. यहाँ पे एक माइनस का साइन और लगा देता हूँ। देखो U initial minus U final, ये minus m g L by two, ये माइनस क्यों आ गया आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये centre of mass reference point से नीचे की तरफ है, इसलिए। ओके, नाउ अब इसकी वैल्यू पुट करते हैं, स्मॉल एल की वैल्यू पुट कर दी यहाँ से, m by L into small L, this is g, this is L by two, ये माइनस और माइनस कितना हो गया plus m g L by two is equals to half m v square. Mass से मास काट दिया मैंने और ये टू से ये वाले टू भी कट गया, तो ये हो गया आपका minus L square g upon L plus g L is equals to v square. So अब इसमें से काम करते हैं हम लोग, जी को कॉमन ले लेते हैं, तो अंदर क्या रह जाएगा L minus L square upon L is equals to v square. V की वैल्यू आ जाएगी root g L minus L square upon L. This is my answer यार। अब इस आंसर को अगर मैं ऑप्शंस में चेक करता हूँ तो देखो कौन सा ऑप्शन बन रहा है मेरा, फर्स्ट ऑप्शन, मेरा पहला ऑप्शन ही मैच कर रहा है। ओके, तो आपको आई थिंक इसका जो कंसेप्ट है वो क्लियर हुआ होगा कि कैसे कैसे हमने लॉस ऑफ पोटेंशियल एनर्जी को गेन इन काइनेटिक एनर्जी में चेंज किया, एनर्जी कंजर्वेशन लगाया और इस चेन के बेहतरीन से क्वेश्चन को सॉल्व किया। थैंक यू सो मच। और ऐसे प्यारे प्यारे क्वेश्चंस के लिए आप जुड़े रहिए apg ki duniya में। आपके डाउट मुझे भेजिए, आई विल ट्राई उन्हें जल्दी से जल्दी आपको रिप्लाई करने की।